नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु पाराशर और आप देख रहे हैं Himanshu Coaching Classes. ये बहुत ही छोटा सा वीडियो है, पर इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज़ आपको समझा कर जाऊंगा जो कि रिलेटेड है Not For Profit Organisation के अंदर Financial Statement और फाइनल अकाउंट जो हम बनाते हैं तो वो कौन-कौन से होते हैं। कई बार हम कंफ्यूजन में होते हैं कि Financial Statement कैसा बनता है। देखिए, Financial Statement Profit Organisation में अलग बनता है, उसमें trading account, manufacturing account, P and L account, balance sheet ऐसा बनता है। पर मैं बात करूं Not For Profit Organisation की, तो वहां यहां पर फाइनल अकाउंट कैसे बनता है देख लो दोस्तों। पहले बनता है receipt and payment account, मतलब कौन-कौन से अकाउंट बनते हैं फिर मैं वही बता दूंगा। देखो सीक्वेंस भी बताया मैंने कैसे बनता है, सारी चीजें कैसे बनती हैं Not For Profit Organisation में, है ना। जब end of the financial year होता है तो Financial Statement कैसे बनती है उसके बारे में बात कर रहे हैं, है ना। तो कौन-कौन से अकाउंट बनते हैं Not For Profit Organisation में, उस पर चर्चा है। Receipt, receipt and payment account बनता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनता है और balance sheet बनती है। ठीक है, ये हमने समझा दिया ये फॉर्मेट। ठीक है, चलिए ये दो नंबर में आया था, है ना। हाँ, अब देखो आप ये सीक्वेंस भी लिख सकते हो आप चाहो तो। देखो कैसा सीक्वेंस है, देखो पहले क्या बनता है, पहले बनता है receipt and payment account. आपका स्कूल होगा, टेम्पल हो गया, कॉलेज हो गया, एनजीओ हो गए, है ना। वहां पर सब पर Not For Profit Organisation जितने भी हैं वहां पर क्या बनेगा सबसे पहले receipt and payment account. फिर क्या होगा, fund based accounting होगी, है ना। फिर क्या होगा, ट्रीटमेंट होंगी कुछ आइटम्स की, जैसे सब्सक्रिप्शंस की, डोनेशन की, कंज्यूमेबल आइटम्स की, है ना। उसके बाद क्या बनेगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, और फिर बनेगा balance sheet, है ना। तो इस तरीके से सीक्वेंस चलता है और इस तरीके से अकाउंट प्रिपेयर होते हैं profit Not For Profit Organisation में। याद रखना दोस्तों, सॉरी मैंने प्रॉफिट बोल दिया था, Not For Profit Organisation में ये अकाउंट्स बनते हैं, इस तरीके से इस सीक्वेंस से अकाउंट बनाए जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को यदि लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और पहला वाला कमेंट जरूर देखना, क्योंकि पहले वाले कमेंट में मैंने एक प्लेलिस्ट दी हुई है जिसमें आपको इस चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे लेक्चर मिल जाएंगे जिनको आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। चैनल पर आते रहिए, आ, आते रहिए, रहिए, पर उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बेहद ज़रूरी है। बाकी आपकी मर्जी है, बाकी लाइक ज़रूर करें क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको लाइक तो करना ही चाहिए। Thank you so much.